Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. इस वीडियो में देखेंगे एनएसटीआई की तरफ से जो भर्ती आई है उसके बारे में देखेंगे, कौन-कौन से ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं, इसकी फॉर्म की लास्ट डेट कब है, इस वीडियो में ये जानेंगे। अगर आप भी CITS किए हुए हैं, बी बी टेक डिप्लोमा है, आईटीआई है, तो इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो भर्ती आई है जूनियर कंसल्टेंट ट्रेनिंग के आया है एनएसटीआई की ओर की तरफ से, ठीक है। यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आपको इंस्ट्रक्टर में अप्लाई करने के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए यहाँ पे ये देखेंगे। क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस यहाँ पे इन्होंने दिया है कि बीटेक, बी बीटेक है तो दो ईयर एक्सपीरियंस कितना साल का चाहिए। बी बीटेक अगर आप किए हुए हैं तो having minimum of two years of experience, ठीक है। Diploma having minimum five years of experience, अगर डिप्लोमा किए हुए हैं तो पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए। और अगर CITS, ठीक है, with a three years of experience in the required field, अगर आप uh, जिस ट्रेड में आप अप्लाई करेंगे अगर उस ट्रेड से आप CITS किए हुए हैं और आईटीआई किए हुए हैं तो आपको तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। यहाँ से आप अप्लाई करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है कुछ कंडीशन दिया गया है, यहाँ से आप देखेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं जनरल कंडीशन जो इन्होंने दिया है। Junior consultant will be engage for engage for period of eleven month from of date of engagement. मतलब क्या है, अभी फ़िलहाल ये कॉन्ट्रैक्ट पे रखे जाएँगे ग्यारह महीने के लिए, ठीक है, ग्यारह महीने के लिए। तो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्यारह मंथ के लिए है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे इस पॉइंट को देखेंगे, यहाँ पे इन्होंने दिया है कि स्टम्प पेपर पे आप जो है एक सौ रुपये का आपको क्या करना होगा, एग्रीमेंट करना होगा, ठीक है, एग्रीमेंट करना होगा। ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे आते हैं सिलेक्शन प्रोसेस में आते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस में आपको यहाँ पे क्या करना होगा, submission of online application by candidate, आपकी जो एप्लीकेशन होगी वो ऑनलाइन से भरा जाएगा, ठीक है, ऑनलाइन से, ऑनलाइन के जरिए भरा जाएगा। उसके बाद receive and and issue of admit card, उसके बाद एडमिट कार्ड आपकी जारी हो जाएँगे। अगला पॉइंट इन्होंने बताया है conduct of all India CBT exam for selection of full of candidate online, यानी आपकी क्या होगी सीबीटी जो एग्जाम होगी, आपकी एग्जाम सीबीटी होगी। उसके बाद आपको एग्जाम में अगर अच्छे मार्क्स आते हैं तो आपको सिलेक्शन किया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं calling for CBT qualified candidate Regional wise for practical examination in order of marks. अगर आप सीबीटी एग्जाम क्वालिफाई कर जाते हैं, पास कर जाते हैं, तो आपको प्रैक्टिकल के लिए आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। जो प्रैक्टिकल के लिए आपको बुलाया जाएगा उस बेसिस ऑन सीबीटी मार्क्स, जो आपकी सीबीटी एग्जाम होगी उसमें कितने मार्क्स आए हैं उसके अकॉर्डिंग आपको बुलाए जाएंगे प्रैक्टिकल के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं वन रेशियो सिक्स में आपको बुलाया जाएगा, यानी एक सीट पर छः कैंडिडेट को बुलाए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे इन्होंने लिखा है कंडक्ट ऑफ प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन, यानी आपको क्या होगा, एक प्रैक्टिकल लिया जाएगा। उसके बाद calculation, calculation of score card and result of candidate, three time at number the GCS in order of merit as per the score card. मतलब क्या है कि आपकी जो यहाँ पे सिलेक्शन किए जाएंगे, ठीक है, एक कैलकुलेशन किया जाएगा, एक स्कोर कार्ड बनाया जाएगा, उसके जरिए आपकी एक मेरिट लिस्ट जो है वो जारी की जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इन्होंने लिखा है selection candidate final list published by DGT. जो कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट होंगे उनका रिजल्ट जो है फाइनल रिजल्ट डीजीटी के द्वारा जारी किया जाएगा। अब यहाँ पे अब आप देखेंगे कि एप्लीकेशन फ़ी कितने लगेंगे, तो इसमें एप्लीकेशन फ़ी के लिए पाँच सौ रुपये आपको पे करने होंगे ऑनलाइन के जरिए, ठीक है। स्कोर कार्ड कैलकुलेशन, आपकी जो स्कोर कार्ड बनेंगे वो किस प्रकार से कैलकुलेशन होंगे यहाँ पे ये जानेंगे। सीबीटी एग्जामिनेशन जो आपकी रहेंगे वो 100 नंबर की रहेंगे, टोटल 100 मार्क्स ही रहेंगे। उसके बाद प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन जो रहेंगे ये भी आपकी 100 मार्क्स ही रहेंगे, क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे आप आते हैं एक्सपीरियंस की बात की जाए तो एक्सपीरियंस के लिए 10 नंबर मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं minimum limit of ten marks for five years of experience after, ठीक है, यानी आपको एक साल के लिए अगर आपके पास एक साल की एक्सपीरियंस है तो आपको कितने नंबर मिलेंगे, दो नंबर मिलेंगे, ठीक है। हाईएस्ट पाँच साल का एक्सपीरियंस आपकी यहाँ पे जो है कैलकुलेट किए जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो सी I T S क्वालिफि जो सी I T S qualification, जिन्होंने सी I T S किया है उनको भी अलग से मार्क्स दिए जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं पचास मार्क्स रहेंगे जो सी I T S qualify हैं, जो सी I T S किए हुए हैं। For C I T S with degree और हायर मार्क्स फिफ्टी, यानी जो डिग्री जो डिग्री है बीटेक है, ये अगर सी I T S किए हुए हैं तो इनको पचास नंबर मिलेंगे। For C I T S with diploma अगर वो सी I T S किए किए हुए हैं तो उनको चालीस मार्क्स मिलेंगे। और for C I T S thirty marks यानी I T I plus C I T S रहेंगे तो आपको कितना नंबर मिलेंगे, तीस नंबर मिलेंगे। उसके बाद टोटल मार्क्स की बात की जाए तो टोटल दो सौ साठ रहेंगे। उसके बाद अब यहाँ पे आ, आप देख सकते हैं कि आ, कुछ जो है यहाँ पे प्रेफरेंस मिलने वाला है।
तो पहला प्रेफरेंस उनको मिलेगा जो qualified C I T S in relevant trade with the degree और हायर, यानी बीटेक डिप्लोमा, बीटेक डिग्री जो किए हुए हैं प्लस सी I T S किए हुए हैं उनको फर्स्ट प्रेफरेंस मिलेगा। और सेकेंड प्रेफरेंस जो मिलेगा, second preference qualified C I T S in relevant trade with diploma. अगर आप डिप्लोमा और सी I T S दोनों किए हुए तो आपको सेकेंड मिलेंगे, थर्ड में आपको मिलेंगे अगर आप I T I plus C I T S किए हुए तब। यहाँ पे इस प्रकार से यहाँ पे प्रेफरेंस दिए हैं, लेकिन यहाँ पे क्लियर कर दें कि इसकी जो फाइनल लिस्ट बनने वाली है वो आपकी C B T exam and experience और प्रैक्टिकल मार्क्स, ये तीनों के जोड़ के आपकी फाइनल लिस्ट बनेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इन्होंने जो डेट दिए दिए हैं, इन्होंने जो यहाँ पे अपडेट दिए हैं पब्लिशिंग ऑफ एप्लीकेशन इंगेज, यहाँ पे नौ चार दो हज़ार इक्कीस यानी नौ चार को निमी के द्वारा जारी कर दिया गया था। इसकी अगर लास्ट डेट की बात की जाए तो application received issue of admit card, यानी आपकी जो एप्लीकेशन रिसीव किए जाएंगे वो तीन पाँच दो हज़ार इक्कीस में पाँच बजे तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। यानी अगर लास्ट डेट की बात की जाए, इस फॉर्म की लास्ट डेट की बात की जाए तो तीन पाँच यानी तीन मई इसका लास्ट डेट दिया है इन्होंने, है ना, तो आपको तीन तारीख तक इसको अप्लाई कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे inform of CBT CBT qualified candidate regional wise of for practical, यानी बाईस पाँच को आपको जो है CBT exam order merit list in the one ratio six में आपको क्या किया जाएगा, लिस्ट को जारी किया जाएगा। उसके बाद selection of full candidate online conduct all all India CBT exam for selection of full of candidate online, ठीक है, ये सारे डेटे दिए, आप इसको पढ़ सकते हैं। ये जो है हमारे Telegram group RAJAN ITI YouTube channel Telegram group में भेज दिए हैं, तो वहाँ से आप इसको ग्रुप से निकाल के पूरे लेटर को आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। आप अब यहाँ पे देख सकते हैं, अगर इसकी मंथली पेमेंट की बात की जाए तो आपको पैंतालीस हज़ार रुपये पर मंथ आपकी पे होंगे, ठीक है। तो अगर आप ये सारी जो इन्होंने क्वालिफिकेशन दिए हैं, अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो आप इसको अप्लाई ज़रूर करें, ठीक है। यहाँ से आप इसको ज़रूर अप्लाई करें। इस वीडियो में इतना ही। सी I T S और I T S से संबंधित हमारे चैनल से आप जुड़े रहें। Thank you.